गने जी तो जब घर में प्रवेश दो, तो गने जी का मुख आपकी हो, महारत, और जब गने जी को विसरजन भी करो, तो गने जी का मुख आपकी हो, पीत नहीं, पीत नहीं, कई-कई लोगों के घरों में गने जी की बहुत सारी फोटो हो जाती है, बहुत ध्यान दीजेगा म मूर्ति ये दो चीजे कैसी हैं जिसको कुवेर का श्टेचु भी आता है जिसको कंदे पे पोटली रखी हुई इस्टेचु आता हुग गंजबाबा रहे सो क्या बोलते हैं हम लोग करते कुवेर श्टेचु बोलते हैं ये भी गिफ्ट में नहीं दिया महाराज यदि गनेश की मूरती गनेश की प्रतीमा गनेश का फोटो हम किसी को गिफ्ट में दे देते हैं तो हमारे घर की संपदा उस तारीक को लिखकर रखना उसके बाद में धीरे-धीरे छिंड होने लगती है संपदा टिकती नहीं एक रुप्या कमाओगे सब रुप्या खर्चो और घर के हर जगाहा पर गनेश की मूरती नहीं लगाना चीए घर का फोटो गनेश का फोटो हर जगा पर नहीं लगाना जहां पूजन करते हो वहां लगालो जहां इस्मन करते हो वहां लगालो चल जाएगा पर सारे घर में ना जाने कौन कौन सी दिशा में और यहां तक कई लोग साल पर गनेजी रखो मना नहीं है, पर गनेजी रखना कौन सी दिशा में चाहिए, उसका भी शास्त्र प्रमान बंडन करता है महाराज, लाते समय गनेजी का मुख आप की ओर हो, कल से एक नियम लेना, शमी के व्रच की पत्ति, जैसे ये बेलपत्र होता है, शिव को और गनेश को बेलपत्र, शमीपत्र समर्पित होता, आपको कथा में बंडन किया था, 33 कोटी देवताओं को भले बेलपत्र नहीं चड़ेगा, पर 33 कोटी देवताओं को शमीपत्र चड़ता है, और उसमें एक गनेजी महाराज और एक बाबा भोलेना, इन दोनों को शमीपत्र समर्पित महाराज, कथा में पहले भी वर्णन किया, आज फिर आपको ये शिवलिंग है, समझ लेना बहुत अच्छे से, जो आपको करना है, रिद्धी सिधी पाने के लिए, संपदा को बढ़ाने के लिए, ये शिवलिंग है, ठिक है, ये गोल जला धारी है, ये चरण से जल नीचे ग जाती है, एक एक बून जो उपर से गिरा रही है, ये शिव की पाच बेटी, जहां से जल नीचे गिरता है, शिवलिंग का जो जल नीचे जाता है, उसके राइट भाग में गनेजी का स्थान, लेफ्ट भाग में कार्ति के का स्थान, बीच में संतर जी की सबसे छोटी लड कोई काम नहीं बन रहा, बहुत तकलीफ में हो, तो शमी पत्र, शमी की पत्ती, जहां गनेजी का स्थान है, वहाँ पर पाच शमी पत्र, पाच समर्पित करें, और शंकर जी के उपर तीन शमी पत्र समर्पित करें, बहुत ध्यान देना, पाच शमी पत्र, जहां गनेजी का स्थाने शिवलिंग में वहां समर्पित करें तीन समी पत्र शिवलिंग के उपर समर्पित करें एक समी पत्र शंकर जी की चोखट पर लेफ्ट भाग में जाते समय आपका उल्टा हाग जब मंदिल से निकलो तो उल्टे हाग पर लेफ्ट भाग में चंकर जी की चोखट पर समर्पित करें एक शमी पत्र और महराज घी का दिया जहां लेफ्ट भाग में आपने शमी पत्र रखा है मंदिर में ना दिया लगा कर बाहर की और जहां शमी पत्र रखा है उसके ठीक साइड में एक घी का दिया लगा दिजिए केवल गनेश चतूर्थी से लेकर अनंत चतूरदशी तक गनेश पुराण करती है भगवान गनेश जी का मोर्धवज का मयूर्धवज गनेश का नाम लेकर जो ये दीप शमी पत्र चणा देता है उसके घर से कभी रिद्धि सिद्धी नहीं जाती देखो प्रतिष्ठा नहीं क्यों नहीं बोल रहा है क्योंकि गनेश जी की आप प्रतिष्ठा करोगे तो वो टेम्प्रेरी है दस दिन के लिए कर दिया फिल बापी भी सर्जन कर दिया पर जहां शंकर मंदिर में बेट गए शिवलिंग इस्था पित हो गया महां ना जाने कितने समय से शंकर की अराधन हो रही है वहां गनेश जी सदा बिराजमान है सदा अराधन और देखो ये दस दिन में अगर आपने शमी पत्र बिल्कुल मन से समर्पित करा है ना तो मेरा विश्वास कहता है शिव महापुरान का मेरे बाबा विश्वनात की कृपा कहती है मेरा मन कहता है दस दिन के अंद आप शमी चड़ाएंगे ना तो कुछ ना कुछ अच्छी ख़वर जरूर मिलेगी ये पकार पर हमें बताना जरूर वाटसप पर हो मेंसे जरूर करना कि क्या खायदा हुआ आपको दस दिन के अंगर बोलना जरूर करकर देखिए शिविस्मर भगवान गणेश शिविदा तीसरा क्रम गणेश जी की मूर्दी जब लेकर आओ तो गले में जनेव के रूप में या कमर पर सर्प जरूर होना चाहिए गणेश जी की मूर्दी में जनेव के रूप में साप हो या कमर पर बंदा हु मंगलवार करो प्रदोश करो तमारे चेहरे पर उस वरत में प्रसनता होना चाहिए अगर चेहरे पर प्रसनता नहीं है भगवान उस वरत को सिखाव नहीं करता आज हरताली का तीज है, कल्चतूर्थी है, पंच्वी है आप जो भी वरत करो आपके चेहरे पर एक प्रसनता का भाव होना चाहिए कि मैं आनंद से भगवान को रिज़ाने के लिए ये ब्रत कर रही है भगवान को पाने के लिए होना चाहिए वई अगर गणे जी महाराज आपके घर में आ रहे हैं दोनों और जनला चाहिए, रिद्धी सिध्धी के लिए, तब प्रवेश मेरे गणे जी महाराज सीधा चरन अंदर रखकर प्रवेश करिए और गणे जी की स्थापना करिए, और इस स्थापना के समय पर दो बिंदी, जहां गणे जी बेठें, साइड में कोई दिवाल हो, तो एक हल्दी की, एक कूकू की बिंदी जरूर लगाए, क्यों? जब आखरी दिन हम अनंचतुरदशी के दिन गणे जी को जब बिदा करें, तो ये रिद्धी और ये सिध्धी, ये कूकू और हल्दी की बिंदी नहीं, ये रिद्धी और सिध्धी हैं, बहुए हमारे घर में भले बेटा काम पर चले जाए, क्या होता है? रिद्धी और सिध्धी हम साथ में गणे जी के विद्धी